हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल BTEUP Study Point में स्वागत है। दोस्त, हम आपके लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आए हुए हैं। जैसा कि दोस्त आप सभी लोगों को पता होगा कि आपकी प्रवेश परीक्षा जो है वो 12 सितंबर को ऑफलाइन होनी है group A और E one e2 के लिए। तो सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, परीक्षार्थी इन बातों का विशेष ध्यान देंगे जो हम बताने वाले हैं, अन्यथा दोस्त आप एंट्रेंस एग्जाम नहीं दे पाएंगे। तो क्या है दोस्त इन्फॉर्मेशन, वीडियो को दोस्त एंड तक देखिएगा ताकि आपको सभी चीज़ें अच्छी तरीके से समझ जाएं। और दोस्त आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इस चैनल पर पॉलिटेक्निक से रिलेटेड अगर आप एडमिशन पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस चैनल के माध्यम से दोस्त हम आपको बताएंगे कैसे आपको काउंसलिंग करानी है, कैसे आपको कॉलेज लेना है, कैसे आपको कॉलेज में एडमिशन पाना है, सब एक एक प्रक्रिया के बारे में दोस्त हम डिटेल से बताएंगे। तो इसलिए हमारे चैनल के साथ आप लगातार जुड़े रहें। बात करते हैं दोस्त यहाँ पे आपके लिए नोटिफिकेशन जो आई है, यहाँ पे पॉलिटेक्निक में दाखिले के लिए ऑफलाइन परीक्षा 12 को और 15 को ऑनलाइन परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र आपका जारी हो चुका है। अभी तक जो भी स्टूडेंट अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं किए हैं तो वो ऑफिशियल वेबसाइट jeecup.nic.in पर जाकर अपना एडमिट कार्ड प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसमें दोस्त इन चीज़ों का विशेष ध्यान देना है जब आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन देने जाएं। तो सबसे पहले दोस्त यहाँ पे परीक्षार्थी जो है वो डेढ़ घंटे पहले ही परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। ऐसा क्यों दोस्त, यहाँ पे बताया गया कि परीक्षार्थी से डेढ़ घंटे, परीक्षार्थी परीक्षा से डेढ़ घंटे पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। साथ ही उनके साथ सैनिटाइजर, पानी की बोतल, मास्क और लेखन सामग्री खुद लेकर आना होगा। ये चीज़ें अनिवार्य हैं। मास्क और सैनिटाइज़र आपके पास होना अनिवार्य है, तभी आप एंट्रेंस एग्ज़ाम दे पाएंगे। और भी दोस्त यहाँ पे अगला यहाँ पे है, परीक्षा केंद्र में मोबाइल, पर्स, कोई इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, पाठ्य सामग्री लाने की अनुमति नहीं है। अर्थात वहाँ पे कोई भी मोबाइल, कैलकुलेटर आदि उपयोग नहीं कर सकते, अंदर लेकर नहीं जा सकते। परीक्षा केंद्र में प्रवेश के दौरान प्रत्येक अभ्यर्थी की थर्मल स्कैनिंग की जाएगी और मानक ताप से अधिक होने पर अभ्यर्थी को एक अलग परीक्षा के देने के लिए बैठाया जाएगा। ठीक है, अलग कक्षा में परीक्षा देने के लिए बैठाया जाएगा। अगर उसका टेम्परेचर हाई होता है तो, मानक ताप से अधिक होता है तो वो अलग कक्ष में परीक्षा देगा। यहाँ पे दोस्त बताया गया प्रदेश में राजकीय अनुदानित और निजी पॉलिटेक्निक संस्थानों में दाखिले के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा 12 और 15 सितंबर को होगी। 12 सितंबर को ऑफलाइन होगी और 15 सितंबर को ऑनलाइन होगी। 5 सितंबर से आपका प्रवेश पत्र डाउनलोड हो रहा है। जो भी स्टूडेंट नहीं डाउनलोड किए हैं वो भी डाउनलोड कर सकते हैं। कहाँ से डाउनलोड करेंगे? jeecup dot N I C dot in से आप डाउनलोड कर सकते हैं। प्रदेश के 24 जिलों में 15 सितंबर से होने वाली ऑनलाइन परीक्षा के लिए सोमवार को प्रवेश पत्र जारी कर दिए हैं सभी यहाँ पे ग्रुप के, ठीक है। तो प्रवेश पत्र आप डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट पर। और इसके लिए दोस्त अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है इन परीक्षा से रिलेटेड, जैसे आपको इन एडमिट कार्ड से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है या आपको कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप टोल फ्री नंबर इस पे दिया हुआ है, आप टोल फ्री नंबर पर कॉल कर सकते हैं या आप मेल के द्वारा भी सॉल्यूशन पा सकते हैं। तो जिस भी स्टूडेंट को कुछ भी न समझ में आए तो आप toll free number one eight double zero one eight zero six five eight nine पर संपर्क कर सकते हैं। इसके लिए दोस्त आपको यहाँ पे बताया गया टोटल आपको कितने यहाँ पे प-, दो पाली में होंगे। पहले पाली के लिए दो लाख अठहत्तर हज़ार एक सौ पैंतालीस अभ्यर्थी और दूसरी पाली के लिए जिसमें group E one E two के लिए छाछठ हज़ार तीन सौ छः अभ्यर्थी पंजीकृत है, ठीक है। वहीं अगर ऑनलाइन परीक्षा की बात करें तो पहले पाली में हैं बाईस हज़ार पाँच सौ सत्तानवे जो कि 115 केंद्रों पर, और दूसरी पाली में तेईस हज़ार आठ सौ छियालीस अभ्यर्थी जो कि 116 केंद्रों पर होंगे। तो सब मिलाकर दोस्त आपको अनिवार्य जो चीज़ें हैं ये चीज़ें आपको लेकर ही जाना है, तभी आप entrance exam दे पाएंगे। मास्क और सेनेटाइजर आपके लिए अनिवार्य है। तो आशा करते हैं दोस्त इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गई होगी। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो दोस्त तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा, ताकि दोस्त सभी स्टूडेंट के पास पहुंच सके और उन्हें भी इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिल सके। धन्यवाद।